हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका My Pharma Tips YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में Vomivert tablet के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Vomivert tablet का मेनली यूज़ चक्कर आने की समस्या दूर करने में किया जाता है। आइए उस टैबलेट के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये टैबलेट कैसे काम करती है, क्या इस्तेमाल होती है, उस टैबलेट के क्या बेनिफिट है, क्या side effect है, उस टैबलेट से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैनकाइंड फार्मा कंपनी की ये दस टैबलेट की स्ट्रिप आपको मेडिकल स्टोर पर नब्बे रुपये में मिल जाएंगी। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। यह टैबलेट खरीदने के लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत होती है। ये डॉक्टर के पर्ची पर मिलने वाली टैबलेट है। बात करते हैं इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट के बारे में। Vomivert tablet में सिनारिजाइन I P बीस M G, dimenhydrinate B P चालीस एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद सिनारिजाइन अतिरिक्त कान के रक्तवाहिनियों को कसता है। इससे कान के माइक्रो सर्कुलेशन में सुधार होता है, मतलब कान की छोटी रक्तवाहिनियों में खून का प्रसार अच्छे से होता है। इसमें मौजूद डाइमेनहाइड्रिनेट उन केमिकल मैसेंजर को रोकता है जो सूजन, जकड़न और दर्द का कारण बनते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट की यूजेस के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस टैबलेट का इस्तेमाल चक्कर आने की समस्या दूर करने में किया जाता है, जिसे हम वर्टिगो भी कहते हैं। वर्टिगो यह एक दिमाग से जुड़ी बीमारी है जिसमें सिर चकराना, मानसिक स्थिति ठीक न रहना, भ्रम होना, यह सब होते रहता है। डॉक्टर इसे जी मचलाने की समस्या दूर करने में या फिर सफ़र में उल्टे आने की समस्या दूर करने के लिए भी यूज़ करते हैं। इस टैबलेट के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मेसी से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस टैबलेट का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस टैबलेट का dose उनसे निश्चित कर लें। याद रखें दोस्तों, इस टैबलेट का dose आपके समस्या पर निर्धारित रहता है। यदि आपकी समस्या ज़्यादा हो तो इस टैबलेट का dose भी ज़्यादा होगा, यदि आपकी समस्या कम हो तो इस टैबलेट का dose भी कम होगा। वह एक व्यक्ति यानी एडल्ट ये टैबलेट दिन में दो बार, सुबह एक बार और शाम को एक बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। side effect इस टैबलेट के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको पता है कि कुछ side effect हो सकते हैं। यदि आपको पता है कि कोई side effect महसूस हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस टैबलेट के इस्तेमाल से आपको सिर दर्द, वजन बढ़ना, मुंह सूखना, थकान, कब्ज, दस्त ये कुछ side effect हो सकते हैं। प्रिकॉशन, इस टैबलेट को यूज़ करते समय सावधानियाँ। अगर आपको इस टैबलेट के इस्तेमाल से कोई side effect होता है या फिर आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस टैबलेट का यूज़ ना करें। अगर आप पहले से ही कोई अन्य medicine, टैबलेट, सिरप ले रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दें। इस वजह से इस टैबलेट का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने डॉक्टर को अवश्य दें। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करने वाली महिलाएं ये टैबलेट यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।
इस टैबलेट के इस्तेमाल के पहले या इस्तेमाल के बाद अल्कोहल का प्रयोग न करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको हमेशा medicine reviews मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.